दोस्तों, Digital Service चैनल पर आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, शेयर मार्केट में भीषण गिरावट हो रही है। रीज़न आप सभी को पता है, रसिया एंड यूक्रेन वॉर, साथ ही साथ क्रूड के बढ़ते हुए दाम, इन्फ्लेशन, कई तरह के रीज़न हैं। लेकिन जो भी मेन रीज़न है वो रसिया एंड यूक्रेन का जो वार है, इस कारण मार्केट में बहुत ज़्यादा भीषण गिरावट देखने को मिल रही है। ये गिरावट कितनी हो सकती है, कहाँ तक लेवल जा सकता है, चाहे बात हम Nifty 50 की करें या बैंक निफ्टी की करें, इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। और उसके साथ ही साथ एक ऐसे शेयर्स के बारे में बात करेंगे जिसमें अगर आप बड़ी-बड़ी कंपनियों की बात करें, उसके मुकाबले अगर इस शेयर में हम गिरावट देखें तो ज़्यादा गिरावट देखने को हमको नहीं मिल रही है। रीज़न क्या है, उन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। लेकिन उसके पहले कहना चाहूँगा, इस तरह की क्वालिटी कंटेंट बनाने के लिए हमें और हमारी टीम को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होती है। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और उसके साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। telegram की लिंक ज्वाइन नहीं करी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, उसे ज्वाइन कर लें। इसके साथ ही साथ आप सभी के लिए एक ऑफ़र है जो हमारी पेड सर्विस है, जिसमें हम अपने प्रीमियम ग्रुप को बहुत सारी कॉल प्रोवाइड कराते हैं, जिसका स्क्रीनशॉट भी अभी हम आपको दिखाना चाहेंगे। वो एक हफ्ते के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाली है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप लिंक को ज्वाइन करिए, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करिए, जिसमें हम आपको वन वीक तक, पूरे एक हफ्ते तक फ्री ऑफ कॉस्ट देने वाले हैं, जो भी कॉल्स हम जनरेट करेंगे। अगर आपको सर्विस पसंद आए तो आप उसे एक मामूली सा पे करके सर्विस को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जिसका प्रूफ देखिए मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये हमारा Digital Service मार्च बैच का एक ग्रुप है, जिसमें आज हमने मॉर्निंग में 9:14 पर एक कॉल जनरेट करके दी थी अपने पेड मेंबर को, साथ ही साथ जिन्होंने हमारी पेड फ्री ऑफ कॉस्ट वाली जो ये सर्विस है उसको ज्वाइन किया है, उन सभी को यह कॉल प्रोवाइड करी थी, जिसमें हमने नाहर कैप को सी एम पी यानी करंट मार्केट प्राइस पर बाय करने की रिकमेंड दी थी, जिसको करंट प्राइस पर बाय करने के लिए बोला था 502 का और टारगेट दिया था 525 से 555 का, जिसमें आज हमें स्टॉक के अंदर 533 का हाई देखने को मिला है और उसके बाद स्टॉक 480 के आसपास क्लोज होता हुआ देखने को मिल रहा है। देखिए, डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, सेबी रजिस्टर्ड, रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूँ, तो कृपया निवेश करने से पहले आप खुद की रिसर्च या अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लिया करिए। या हम जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के ही, एजुकेशनल पर्पस के लिए ही कंपनियाँ सर्विस प्रोवाइड करते हैं, तो आप सभी भी इसका हिस्सा बन सकते हैं। अगर आपको सर्विस पसंद आए तो उसे कंटिन्यू कर सकते हैं। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं। आज हम निफ्टी रियल्टी हो, निफ्टी ऑटो हो, निफ्टी एफएमसीजी हो, निफ्टी एनर्जी हो, निफ्टी इंफ्रास्ट्रक्चर हो या निफ्टी मेटल हो, थोड़ा जूम कर दे रहा हूँ, हर एक में हमको भीषण गिरावट देखने को मिल रही है। साथ ही साथ निफ्टी आईटी ही से एकमात्र ऐसा सेक्टर था, एक ऐसा जिसके अंदर हमको मात्र 0.1 परसेंट की बढ़त देखने को मिली। निफ्टी फार्मा भी 0.3 परसेंट डाउन था। निफ्टी पीएसयू बैंक में भी अच्छी खासी गिरावट हमें देखने को मिली है। अगर हम बात करें निफ्टी 500 के अंदर जो स्टॉक हैं उसमें मात्र 76 स्टॉक ही ऐसे थे जो एडवांस पे ट्रेड कर रहे थे, बाकी 423 स्टॉक थे वो रेड निशान में हमको देखने को मिल रहे थे। निफ्टी 50 के अंदर मात्र 9 स्टॉक ऐसे थे जो एडवांस थे, बाकी 40 स्टॉक जो है डिक्लाइन हमें होते हुए देखने को मिले हैं। निफ्टी सेंसेक्स की बात करें तो निफ्टी में आज हमको 16,245 के आसपास क्लोजिंग होती हुई देखने को मिली है। बात करें अगर एफ I I's की तो एफ I I's ने आज ज़बरदस्त बिकवाली करी है, जिसमें उन्होंने 7,631 करोड़ की जो है शेयर्स अपने बेचे हैं, जिसके कारण लगातार मार्केट में भीषण गिरावट हमें देखने को मिल रही है। उसके साथ अगर हम बात करें निफ्टी 50 के चार्ट के ऊपर तो निफ्टी के आज हमको निफ्टी का जो ओपन होता हुआ देखने को मिला था 16,339 के ऊपर, जिसके बाद उसमें एक अच्छी खासी थोड़ी नॉमिनल से एक तेज़ी देखने को मिली और निफ्टी 16,456 के लेवल को भी टच किया। उसके बाद जो लो बनाया है वो 16,133 का लो है। ये वही लो है जिसके आसपास कुछ ट्रेडिंग सेशन पहले हमने देखा था कि यहाँ पर स्टॉक ने एक सपोर्ट लिया था। आज सेम वहीं पर स्टॉक ने सपोर्ट लिया है और वहाँ से बाउंस बैक करता हुआ देखने को मिला था और स्टॉक 16,400 के लेवल को भी तोड़ गया था, तोड़ दिया था। लेकिन उसके बाद फिर एक गिरावट हुई और 16,245 के ऊपर जो है निफ्टी ने क्लोजिंग दी है। अगर हम बात करें निफ्टी बैंक की तो निफ्टी बैंक में आज हमको ओपन दिखा 34,526 का, हाई 35,097 का बढ़ता हुआ देखने को, बनता हुआ देखने को मिला। और अगर लो की बात करें तो लो वो है, ये वो क्रूशियल लेवल है जो चौंतीस हज़ार चौरानवे का लेवल जो आज हमको एक सपोर्ट के तौर पर देखने को मिला। ये लेवल आप नोट कर लीजिए, या वो लेवल है जो बहुत ही क्रूशियल लेवल है। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो एक भीषण गिरावट आप मान के चलिए कि निफ्टी बैंक के अंदर आपको होती हुई देखने को मिल सकती है। क्या लेवल देखने को मिल सकते हैं, इन सभी बातों पर चर्चा करने वाले हैं, वीडियो में बने रहें। अगर हम बात करें निफ्टी बैंक की तो निफ्टी बैंक में जो सपोर्ट निकल कर आ रहा था, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लाइन ड्रॉ कर रखी है, वो है चौंतीस हज़ार छः सौ छियासी का। आज निफ्टी Bank Nifty ने इस लेवल को तोड़ दिया है। अभी जो अगला सपोर्ट था चौंतीस हज़ार, जहाँ पर एक मेजर सपोर्ट आप इसको मानकर चल सकते हो, लेकिन अगर वो लेवल ब्रेक होता है तो जो नेक्स्ट टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं निफ्टी बैंक के अंदर, वो 33,201 के भी देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर स्टॉक सपोर्ट ले सकता है, लेकिन अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो आप मान के चलिए कि बत्तीस हज़ार के लेवल भी हमको देखने को मिल सकते हैं निफ्टी बैंक के अंदर। तो कोई भी फ्रेश पोजीशन आपको नहीं बनानी है किसी तरह की। अगर आपका व्यू लॉन्ग टर्म का है तो आप इस गिरावट में उन अच्छे स्टॉक्स को ऐड करके चलिए जिसमें वैल्यू बाइंग है और जो जिसका फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस है और जिसको जिस कंपनी के बारे में आप थोड़ा बहुत भी जानते हैं। इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें निफ्टी Bank Nifty, माफ़ करिएगा, Nifty 50 की, तो Nifty 50 का जो एक मजबूत सपोर्ट अभी देखने को मिल रहा है वो 16,050 का लेवल है। अगर यह लेवल ब्रेक होता है तो नेक्स्ट जो लेवल है वो सीधा सीधा आपको 15,800 का लेवल देखने को मिल सकता है निफ्टी के अंदर। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो नेक्स्ट लेवल जो सपोर्ट के तौर पर काम करेगा वो 15,600 का देखने को मिल सकता है। तो आपको इस लेवल के लिए तैयार रहना है, या वो लेवल रहेगा जहां पर आप एक फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। अगर स्टॉक, अगर निफ्टी में गिरावट होती है तो आप उन शेयर्स को एक्युमुलेट कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में जिनको आप पसंद करते हैं। अब इस गिरावट के बीच हम आपके सामने एक ऐसे स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं जिसमें इतनी बड़ी गिरावट होने के बावजूद भी स्टॉक में ज़्यादा गिरावट हमें देखने को मिल रही है, गिरावट देखने को नहीं मिली है। तो वो शेयर है नाहर कैपिटल, जिसके बारे में मैंने आज अपने फ्री ग्रुप में रिकमेंड किया था और जो हमारे पेड मेंबर हैं उन्हें भी लगातार इस स्टॉक को दिलाता हुआ चला आ रहा हूं मैं। तो वो देखिए, अगर आप देखें Nifty Nahar capital and financial service के बारे में, तो इसमें करीब चार सौ रुपये के आसपास का हमें लो देखने को मिला था, वो था 24 फरवरी को। तो यहाँ पर एक ज़बरदस्त बाइंग देखने को मिली थी और वहाँ से करीब 23 परसेंट के आसपास स्टॉक अप होता भी देखने को मिला था। अगर बात करें इसके टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर तो चार सौ आठ रुपये वही, वही, ये वही लेवल है जिसके बारे में मैंने चर्चा करी है। चार सौ रुपये का आप मान के चल सकते हो कि यहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट देखने को मिल सकता है हमको 400 के ऊपर। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो बाय करिए, बहुत अच्छी कंपनी है। कारण क्या है इस पर भी चर्चा अभी करने वाला हूँ। फिर से डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ। अब हम आ चुके हैं कंपनी के प्रमोटर्स के ऊपर की कंपनी के प्रमोटर कितने शेयर ऑन करते हैं। तो 2019 की बात करें अगर हम, तो कंपनी के प्रमोटर के पास 70.43% की होल्डिंग थी। दिसंबर 2019 में उन्होंने अपने शेयर्स को बढ़ाए हैं। उसके बाद लगातार प्रमोटर जो हैं अपने शेयर्स को बढ़ाते हुए चले जा रहे हैं, यानी कि कंपनी के जो प्रमोटर हैं उनको बहुत ज़्यादा भरोसा है अपनी कंपनी के ऊपर। इसके साथ ही साथ एफ I I's की बात करें तो 0.11, 0.15 नॉमिनल से अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है। इसके पहले इनके पास किसी तरह की हिस्सेदारी नहीं थी। डी I I's ने भी लगातार जो 0.03% की होल्डिंग से 0.02% कंसिस्टेंस बना हुआ है। पब्लिक के पास 29.54% की हिस्सेदारी थी 2019 में सितंबर में, जो अभी हमको देखने को मिल रही है 28.41% की। तो ये वो डेटा है जिसमें आप प्रमोटर के पास या पब्लिक के पास क्या शेयर्स हैं वो आप देख सकते हैं। कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी देखें तो मार्च 2018 में 2015 में 8 करोड़ की थी, जो बढ़कर कर 2020 में 138 करोड़ की देखने को मिल रही है।
वहीं मार्च 2021 में यह माइनस पचपन करोड़ की हमें देखने को मिल रही है। नेट कैश फ्लो एक करोड़ रुपीज़ का है, जो बहुत ही पॉजिटिव बात है। शेयर कैपिटल आठ का है। रिजर्व कंपनी लगातार बढ़ा रही है। 2015 में 577 करोड़ का रिजर्व था, जो बढ़ कर कर 1306 करोड़ रुपीस का हो चुका है। बोरोइंग कंपनी के पास कोई नहीं है, कंपनी लगातार अपने कर्जे को कम कर रही है। करंट में जीरो करोड़ की बोरोइंग कंपनी के पास है। अदर लाइबिलिटीज कुछ हैं कंपनी के पास, लेकिन कंपनी लगातार अपने डेप्ट को कम कर रही है। मार्केट कैप अगर देखें तो 809 करोड़ का मार्केट कैप है। करंट प्राइस है चार सौ पचासी रुपये। स्टॉक का पीई है मात्र 3.64%, यह मात्र 3.64 या वो कारण है जिसमें मैं स्टॉक को बहुत अच्छी वैल्यू पर मानता हूं, क्योंकि अगर स्टॉक की बुक वैल्यू देखें तो सात सौ पचासी रुपये का बुक वैल्यू है। वहीं स्टॉक ट्रेड कर रहा है मात्र पाँच चार सौ अस्सी रुपये के लेवल के ऊपर, यानी कि बिल्कुल एक वैल्यू बाइंग स्टॉक जिसको बोलते हैं आप कि वैल्यू बाइंग हमें करनी है, तो यह वो स्टॉक है जिसमें आप वैल्यू बाइंग कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ मार्केट में गिरावट कहाँ हुई है, जो जिन जो न्यू टेक जो न्यू टेक बिजनेस थे, जैसे कि नाहर के, माफ़ करिएगा, नायका, पॉलिसी बाज़ार, पेटीएम, जिसमें एक हायर वैल्यूशन पर स्टॉक आया था और उसमें लगातार भीषण गिरावट हमें देखने को मिल रही है। तो आप सब अगर बिगिनर हैं तो आप सभी कोशिश करा करिए कि उन स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा बनाइए जिसमें वैल्यू बाइंग है और उसका बिजनेस मॉडल फ्यूचर ओरिएंटेड है। तो कंपनी करती क्या है, तो इसके बारे में डिटेल एनालिसिस मैंने कर रखी है, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहो तो उसको भी ज़रूर देख लें ताकि आपको समझ में आ जाए कंपनी करती क्या है। ब्रीफ में बताना चाहूँगा कि कंपनी का जो ग्रुप है वो Oswal woollen mills, Nahar spinning mills, Nahar industrial, Nahar polyfilm, Monte Carlo fashion, Cotton County जैसे बड़े नाम देखने को मिल रहे हैं। Oswal, Monte Carlo, Cotton County, आप सभी इस नाम से भली भांति परिचित हैं। तो मेरे हिसाब से यह बहुत ही अच्छा, बहुत ही वैल्यू बाइंग शेयर हो सकता है लॉन्ग टर्म के लिए या शॉर्ट टर्म के लिए भी इसमें आप प्ले कर सकते हैं। देखिए वीडियो बहुत लंबा ना हो इसलिए मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जाकर के उसको उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आप लोगों को पता चले कि ये स्टॉक में कंपनी करती क्या है, कंपनी के आने वाले जो फाइनेंशियल हैं उसमें क्या रिजल्ट्स देखने को मिल सकते हैं, क्या फ्यूचर में ग्रोथ होनी है इस कंपनी में नहीं होगी, इन सभी बातों की चर्चा हमने करी हुई है। तो कंपनी अगर हम बात करें तो कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी थर्टी फर्स्ट मार्च 2006 में, public limited company under the companies act 1956 with the object of carrying on investment business which was hived off from Nahar spinning mills. यानी कि मोटा मोटा बात करें तो कंपनी का जो बिजनेस है वो business of investment, shares, debenture, stock bonds and security के अंदर कंपनी काम करती है। तो बहुत ही अच्छी बाइंग हो सकती है। आई होप आप लोग वीडियो पसंद आया है। तो वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना या अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इसी तरह की क्वालिटी कंटेंट पाने के लिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।